हेलो एवरीवन, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अपने youtube channel के Custom URL के लिए हम कैसे क्लेम कर सकते हैं और क्या-क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अपने youtube channel को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा आपका चैनल का लोगो, ठीक है। तो अपने चैनल के लोगो पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। चैनल के लोगो पे क्लिक, अगर आप मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कीजिए और अपने youtube channel को लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद आप डेस्कटॉप साइट मोड को अनेबल कीजिए। अनेबल करने के बाद आपको सेम ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। जो पीसी में भी जो पीसी में मिलेगा वही आपको मोबाइल में भी मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने चैनल के लोगो पे क्लिक कर देना है। चैनल के लोगो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए YouTube स्टूडियो पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आते हैं हम। नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए सेटिंग्स, आपको यहाँ पे सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ चैनल के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ देखिए चैनल के ऑप्शन पे सेकंड नंबर में चैनल के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एडवांस सेटिंग्स पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद मैनेज यूट्यूब अकाउंट, आपको मैनेज यूट्यूब अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके पास एक न्यू पेज ओपन होके आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए एडवांस सेटिंग्स पे क्लिक करना है फिर से आपको, ठीक है। नीचे सबसे नीचे जैसे आप एडवांस सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके चैनल का यूज़र आईडी आ जाएगा इसमें और चैनल आईडी आ जाएगा। तो ये मैंने यहाँ पे ब्लर करके रखा है। उसके बाद आपको जो यहाँ पे क्या करना है, क्लेम करने के लिए यहाँ देखिए थर्ड नंबर पे, ठीक है। अगर आप इसके लिए एलिजिबल होंगे तो यहाँ पे लिखा रहेगा, ठीक है, you are eligible for a custom URL. तो इसकी क्या क्या एलिजिबिलिटी है, तो देखिए सबसे पहले इसमें आपके youtube channel पर 100 सब्सक्राइबर होने चाहिए और दूसरा एक मंथ आपका youtube channel पुराना होना चाहिए, ठीक है। यही दो कंडीशन है। तो यहाँ पे अगर आप एलिजिबल होंगे तो आपको ये यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है, you are eligible for a custom URL, claim it here. तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है क्लेम it here पे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, ठीक है। आपको यहाँ पे देखिए बाय डिफॉल्ट एक ये आता है, ठीक है, आपके चैनल का नाम आएगा। अगर आप उसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं, ठीक है, कुछ कैरेक्टर आप इसमें ऐड करना चाहते हैं तो सेकंड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे चलिए मैं सेकंड वाले पे पहले क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। तो आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यहाँ पे आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आप ऐड करेंगे। जैसे कि यहाँ पे मेरा देखिए W W sorry YouTube dot com slash C tipsepisode. उसके बाद यहाँ पे अगर मान लीजिए हम कुछ भी लिखते हैं, जैसे कि सी एफ अगर हम लिख देते हैं, तो अगर ये अवेलेबल होगा तो यहाँ पे देखिए ग्रीन में चेक मार्क आ जाएगा, तो ये अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक, यहाँ पे जो भी ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जैसे आर एस हम लिख दिए। उसके बाद आपको यहाँ पे यहाँ क्लिक कर देना है I have ready and agree, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है, चेक मार्क कर देना है। चेक मार्क करने के बाद आपको यहाँ पे change URL पे क्लिक कर देना है। change URL पे क्लिक करने के बाद एक बार आपसे कंफर्मेशन के लिए मांगा जाएगा, ठीक है। तो कंफर्म अगर है कि आपको यही रखना है तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है कंफर्म चॉइस पे, तो ये आपका जो है क्लेम हो जाएगा, ठीक है। ये आपका URL बन जाएगा। जैसे कि यहाँ देखिए, यहाँ पे मेरा tipsepisode आर एस मैंने लास्ट में ऐड किया था, यहाँ पे देखिए लास्ट में आर एस आ चुका है मेरा, ठीक है। तो ये मुझे नहीं लेना है, तो इसके लिए हम यहाँ पे चलिए कैंसिल कर देते हैं, फिर एक बार और कैंसिल कर देते हैं और फिर से वापस से वहीं पे हम एडवांस सेटिंग में आ जाते हैं, ठीक है। एडवांस सेटिंग्स में यहाँ पे देखिए वापस से हम उसी पेज पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे फिर से आपको क्या करना है, क्लेम हिट पे, क्लेम हिट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे पहला नंबर जो बाय डिफ़ॉल्ट मेरा ये अवेलेबल है, ठीक है। तो अगर नहीं रहेगा तो वो आप वहाँ पे जो आपको एरर आ जाएगा। तो यहाँ पे चलिए चेक मार्क कर देते हैं और यहाँ पे change URL पे क्लिक कर देते हैं। change URL पे क्लिक, ये देखिए हमारा अवेलेबल है, इसलिए ये हमारे पास जो है आ रहा है, ठीक है। कंफर्मेशन के लिए यहाँ पे देखिए कंफर्म चॉइस, तो यहाँ पे हम देखिए चॉइस कर लेते हैं, यानी कंफर्म चॉइस ये मुझे पसंद है और हमारा जो चैनल का नाम है वो वही हमको मिल रहा है, इसमें कुछ भी मुझे ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे हम कंफर्म चॉइस पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम कंफर्म चॉइस पे क्लिक करेंगे उसके बाद हमारा क्लेम यहाँ पे जो है एक्सेप्ट कर लिया गया और हमारे पास URL जो था वहाँ पे शो हो रहा था वही मुझे मिल चुका है। तो डायरेक्टली उस पेज पे आपको फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। तो मेरा जैसे कि था W W dot slash C tipsepisode, तो ये जैसे हम सर्च करेंगे तो हमारे चैनल का नाम यहाँ पे आ जाएगा। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें अपने।